देखो बेटा क्वेश्चन नंबर एट है कि एक गार्डन है जिसमें टोटल जो प्लांट्स लगे हैं वो कितने टू ज़ीरो टू फाइव ठीक? बाकी क्या कह रहा है? कैसे लगे हुए हैं कि यहाँ पे जितनी भी नंबर ऑफ रोज है, सपोज करो तीन रोज है, हमें नहीं पता कितनी है, तो ये कह रहे हैं कि हर रो में फिर तीन ही पौधे लगे हुए हैं, ठीक है। ठीक है बच्चों, अगर लेकिन सपोज करो अगर तुम कहते हो कि यहाँ पे भाई तीन नहीं पांच रोज़ हैं, तो क्या है कि हर रो में पांच पांच पौधे, एक इधर लगा दो, एक इधर पाँच हो गए, यहाँ पे भी पाँच हो गए, यहाँ पे भी पाँच, एक दो तीन चार पाँच। तो क्वेश्चन का ना मतलब समझा करोगे क्वेश्चन कह क्या रहा है, ठीक है। बस तुमको इतना अभी पता है कि टोटल नंबर ऑफ प्लांट्स जो है वो टू ज़ीरो टू फाइव है, ठीक है। तो हम अज्यूम कर लेते, लेट कर लेते, let the number of rows be x, ठीक है, रोज बी एक्स, ठीक है, और each row has x plant, ठीक है, each row has plants is equal to x, ठीक है। तो उसके अंदर हर रो में कितने एक्स एक्स पौधे भी लगे हुए हैं, ठीक है। तो टोटल प्लांट्स कितने हो गए, टोटल प्लांट्स हो जाएंगे बच्चों बताओ, हर रो में इंटू जितने एक रो में पौधे हैं ना, तो ये हो जाएगा एक्स इंटू एक्स मतलब एक्स स्क्वायर, ठीक है। दूसरी बात क्या गिवन है, it is given that total number of plants कितने हैं, टोटल प्लांट्स कितने गिवन है, total plants is equal to two zero two five. तो मैं इन दोनों को इक्वेट कर दूंगी, ठीक है, ठीक, सही है। अब देखो यहाँ से तुम x की वैल्यू निकाल लोगे, कितना हो जाएगा अंडर रूट टू ज़ीरो टू फाइव, ठीक है। इसका प्राइम फैक्टराइजेशन से कर लो, किससे करो, फाइव से करोगे इसको डिवाइड, चलो करके देखते हैं। फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, ज़ीरो फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फिर पाँच से जाएगा फाइव एट ज़ा फोर्टी, फाइव वन ज़ा फाइव, ठीक है। थ्री से लेके जाओ, थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, हाँ, फिर थ्री से जाएगा थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री। तो देखो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, five into five, three into three, three into three, ठीक है, अंडर रूट लगा दो, सही। चलो अब तुम्हें क्या करना है, इसका स्क्वायर रूट निकालना है, है ना। तो यहाँ से क्या आएगा तुम्हारे पास पाँच, फिर देखो तीन का पेयर, फिर से तीन का पेयर, है ना। तो हम क्या कर देंगे यहाँ पर देखो बेटा, यहाँ से आ जाएगा five into three into three, ठीक है। तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ार फिफ्टीन इंटू थ्री हो जाएगा फोर्टी फाइव, मतलब उसमें कितनी रोज़ है, number of rows is equal to forty five, ठीक है। और इतने ही पौधे हैं हर रो में।